आपकी लाइब परफेक्ट हो और उसके बाद आपको पता चले ये जो सब था ये सब को जूट था आज मैं आपको ऐसी एक कहानी सुनाने वाला हूँ आज की मूवी का नाम है ड्रीम लोवर है 1993 की हॉलिवड मूवी है ये एक बहुत ही सही थ्रिलर है तो चले ये शुरू करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और मूवी का मैन का एक्टर रे हमें दिखाय जाता है ये एक कोट्रों में आया हुआ है आज इसका डिवोस होने वाला है रे ने अपना लॉयर ने लाया होता जब जजर्ज उससे पुछता है कि तुम्हारा लॉयर का है वो कहता है कि मैंने उसे फायर कर दिया है मुझे मेरी वाइफ को उसे जो सब चाहिए वो सब दे देना है उसे हाँ फाइट नहीं करना है इसकी वाइफ ने उस पर चीट किया था इसी वज़े से उसने उससे अब तलाक ले लिया है तलाक हो जाने के बाद ये एक ही बेंच बाद दोनों बेटे हुए होते हैं एक दुसरे से कह रहे होते हैं कि कितना प्यार वो एक दुसरे से करते थे रेक की वाइफ ने उसे पर cheat किया था यहां यहां पता चलता है रेक उसे में आकर उसने अपने वाइफ को slap किया था इसकी वाइफ उसे कहकर जाती है कि तुम बहुत ही अच्छे आदमी हो तुम जैसा आदमी मुझे फिर से मिलना यह बहुत ही difficult होगा रे कहता है कि अच्छी तरीके से तुम ट्राय करना रे इसके बाद उसके friends के साथ party में दिखता है इसके जे friends है कि उसका तलाख हो गया है इसके एक celebration कर रहे होते है यह उसे बता रहे होते है कि बहुत सारी औरते वहाँ है अब तुम dating कर सकते हो और बहुत सारे मज़े तुम कर सकते हो यहाँ इसके friend Norman, Larry और उसकी wife होते है next scene में हम दिखता है कि Norman Ray के पास आया हुआ है उसे वो पैसो के लिए पूछ रहा है Norman जोता है हमेशा कुछन को scam करता लेता है इस बार भी उसे 20,000 डॉलर्स के जरुरत होती है Ray उसे कहता है कि मैं तुम्हें एक भी पैसा नहीं दे सकता हम दोनों में friendship है यह friendship पैसो की वज़े से तूट सकती है इसलिए मैं तुम्हें पैसा नहीं देने चाता Norman बहुत ही insist करता है उसके बाद वो 10,000 डॉलर्स के देने के लिए मान जाता है Norman जाते जाते कहता है कि जिन लड़कियों से में तुम्हें मिलवाता हूँ उन्हें लगता है कि तुम बहुत ही नीडी हो Ray को इस पर गुसा आ जाता है उसे थोड़ा सा भी ने लगता कि वो नेडी हो सकता है या अब Norman को कहता है कि अब मुझे लड़कियों से मिलवाना तुम बन करो मैं अपने हाँ किसी लड़की को ढूंड सकता हूँ Norman Ray को एक पार्टी में इन्वाइट करकर चला जाता है यह जो पार्टी होती है यह आर्ट गैलरी में होती है या बहुत सारे बायर्स और सेलिस भी आये होए होती है अब इस पार्टी में Norman एक लड़की से इसे इंट्रिउस नहीं करा था तो Larry करवाता है जब इस लड़की से बात कर रहा होता है तो यह बहुत ही कलिंगी होती है Ray को इसकी पसनलिटी पसंद नहीं आती और उसे वहाँ से निकल ना होता है जब वो जाने के लिए टर्ण होता है तो Lina से टकरा जाता है Lina इस पर बहुत ही चिड़ती है और इसे कुछ भी भरा बुरा कहे कर चली जाती है उसके बाद हमें दिखता है कि थोड़े दिन गुजर जाती है एक दिन रे सुपर मारकेट में होता है वो कोछ चीजे खरीद रहा होता है तब लीना उसे फिर से दिखती है लीना इससे पहचान जाती है और उसे कहिती ही कि हम पार्टी में मिले थे लीना के ड्रेस इसने खराब कर दिया था पर अब लीना ही इससे अपुल जैस कर दिया वो कहिती कि मुझे ऐसा रियाक नहीं करना चाहिए था मैं एक आर्टिस को इंप्रेस करना जाती थी इसलिए मुझे बहुत ही important लगता था पर वो बहुत ही घटी आदमी था मुझे उस आदमी से बचाने के लिए thank you यह एकर वो आगे चली जाती है रे को लीना अच्छी लगती और उससे और कुछ बाते वो करना चाता है यह जल्दी जल्दी अपने सब सामान ले लेता है दूसरे काउंटर खाली होते है पर भी लीना जिस काउंटर पर होती उससे काउंटर वो आ जाता है इनने वनों क्या के शॉपिंग की है यह वो डिसकस कर लेते है और इसके बाद Ray उसे कॉफी के लिए मनाता है लीना कहती है कि मैं अभी हंगरी हूँ यानि कि अभी उन्हें डिनर करना चाहिए यह उसे इंडारिकले वो कह रहे होती है इसके बाद यह होड़ल में आ गए है यहाँ पर लीना Ray से कह रहे होती है कि किस तरह से वो नियॉयोक से यहाँ आ चुके उसका जो जॉप था यह घटिया था और वहाँ कुछ प्रॉलम्स हो गई थी Ray फिर उसे कहता है कि मैंने यह कभी नहीं किया है सुपर मार्केट से किसी लड़की को डेट पर पूछना लीना इस पर थोड़ी से हस देती है यह फिर थोड़ी बाती करती है और फिर लीना केती है किसी को जानना उनके बहुत सारे नियर्स निकानने जैसा होता है कभी भी तुम एक आत्मी को पूरी तरह से नहीं जान पाते है जब इनका dinner खताम हो जाता है तो भी घर जाने लग जाते है रेली ना को उसके दोर तक छोड़ने के लिए आता है उसे कहता है क्या सिर्फ पांच मिनिट के लिए में उपर आ सकता हो लिना कहती है कि नहीं पांच मिनिट में तुम नहीं जाओगे यह कहकर वो तरवाज़ बन कर लेती है नेक्स दिन रे अपने फ्रेंड को लगा कर लीना का फोन नेमर निकालने के कोशिश्ट करता है उसका फ्रेंड उसे कहता है किसी को भी उसके बारे में पता नहीं है जिस पार्टी में वो थी उस पार्टी में कोई भी इसका फ्रेंड नहीं है Ray को सिर्फ Ray coincidence लगता है और इसे इन्होर कर देता है Ray रात में फिर लीना के घर के पास आ जाता है लीना का वो wait कर रहाता है लीना जब घर आ रहे होती है तब एक आदमी के साथ होती है उसे बजाते बग किस करती है और फिर घर अंदर आ जाती है रे बिल्डिंग की नीचे आता है यहाँ बज़र्स होते है यानि की बिल्डिंग में जो सब लोग रह रहे है इन्हें कॉंटक कर सकता है अगर इन्हों परमेशन दी तब यह दोर खुलेगा यह अलग-अलग अपरमेशन में कॉंटक करता है और फिर लीना का ही आवाज उसे सुनाई देता है वो कहता है कि तुमसे मैं कॉंटक कर पाओ इसका मेरे पास कोभी वे नहीं था मैंने ट्राय किया पर मुझे तुमार नंबर वेकरा कुछ भी मिलने पाया इसलिए मैं इस तरह से तुमसे मिल रहा हूँ वो कहता है कि क्या हम कभी डिनर के लिए किसी कॉफी के लिए बाहर जा सकते है उसे फिर से डेट के लिए वो पूछ रहा होता है पर लीना अब डोर ओपन कर देती है रे जब लीना के अपरमेंट में आता है तो उसे वो वेट करने के लिए बोलती है ये शावर में होती है ये जब फिर से वापस आती है तो रे सीधे पॉइंट पर आता है वो कहता है कि बाहर ही खड़ा था तुम जब यहां आये तो तुम्हारे साथ एक आदमी था वो कौन था ये कहती है कि वो सिर्फ एक फ्रेंड था और वो गे है यानि कि इससे कोई भी वरी करने के ज़रूरत नहीं है लीना जो होती है अब इससे सही से बात नहीं कर रही हुती जिस तरीके से वो कल बात कर रही थी अब वो ज़रा ज़्यादा सीरियस है रे को अब ये बहुत ही अजीब लगता है और कहता है कुछ तो बदल चुका है आज क्या हुआ है रे बोलता है कि प्रॉलम क्या है ये कहती है कि मैं तुम्हें बहुत ही पसंद करने लग गई हूँ रे फिर इसके पास जाता है से कहता है कि ये problem नहीं है इसके बाद ये दोनों intimate हो जाते है ये दोनों फिर bed पर होते है तो लीना अपनी story सुनाती है ये कही थी कि मैं जब छोटी थी तो मेरी मदर मुझे बहुत ही मारा करती थी मेरे फादर सिर्फ इसे देखते रहते थे कुछ भी उन्होंने नहीं किया था ये family में बहुत ही abuse हुई थी ये फिर रे को कहती है कि मैं सिर्फ pretty हो इसलिए सब को लगता है कि उन्हें मुझे पा लेना है मैं भी सब लोगों की तरह ही हो मैं भी एक screwed of इंसान हो रे कहता है कि मैं वैसा नहीं हो तुम जैसी हो as a whole मैं तुमें accept करता हूँ इसके बाद बहुत सारा time गुज़र चुका है और directly हमें लीना और रे की दोनों की शादी है ये हमें दिखाई पड़ता है इस शादी में रे बहुत ही खुश होता है उसका friend वेगरा उसे congratulations करता है उसका friend Norman भी लीना की बहुत ही तारीफ करता है जब लीना और रे इस party में अकेले होते है तब रे के father और mother को देखते है इन दोनों की शादी में बहुत साल हो चुके अब इन में प्यार बच्चा नहीं लीना उसे कहती है इस तरह से couple हम कभी भी नहीं बनेंगे इसके बाद और भी time गुज़ा जाता है और लीना को बच्चा हो गया है यह हमें पता चलता है नेकसिन में लीना और रे बाहर खाना खाने के लिए आये होए होते है तब यह एक और उसके पास आजाती है उसे वो CC पुकारती है लीना कहती है कि मैं CC नहीं हूँ उसका नाम वो उसे पताती है इस औरत को बहुत ही अलग लगता है उसे वो माफिय मांग कर वहाँ से चली जाती है लीना रे से कहती है कि बहुत बार मेरे साथ होता है हर बार लोग मुझे CC पुकारते है मेरी तरह कोई दिखती है और इसका नाम CC है अब इमें दिखता है कि और भी टाइम गजर चुका है इनका चुबच्चा है या और भी बड़ा हो चुका है रे एक दिन अपने काम से वापस आता है तो लीना किसे से बात करी होती है इसकी बहुत ही सिडेक्टी होती है तो इसे लगता है किसे आदमी से बात करी होगी रे जब इससे पूछता है तो यह कही थी कि यह मेरी फ्रेंड थी इससे में बात करी थी रे फिर यहाँ इससे कुछ भेने बोलता और अपने friend के साथ हमें बार में दिखाय गया है अपने friend को घह रहा होता है इसका चक्कर चल रहा होगा उसका friend कहता है कि तुम ज़्यादा भी paranoid हो रहे हो इससे कुछ भी सोचने की तुम्हें ज़रूरत नहीं है रहे इस चीज़ को छोड़ने के लिए ready नहीं होता उसका friend फिर उसे समझाता है कि अगर तुम्हें इतना ही लग रहा होगा तो कुछ हो सकता है यह जो हमें senses दिये गए है यह हमारे six senses के तरह ही होते है इसके बात हमें दिखता है कि रहे एक meeting में आया हुआ है यहाँ एक औरत है जिससे वो हमेशा phone पर बात करता था अज पहली बार वो इसे पसनरी मिला है यह दोनों बात करने लग जाते है तब इससे पता चलता है कि यह जो औरत है यह भी लीना के ही university से पड़ी थी रहे कहता है कि क्या तुम उसे जानती हो यह कहती है कि वो दिन बहुत ही अलग थे मेरे बहुत ही कम friends थे और इसके बाद जो मेरे friends के साथ contact है वो भी मैंने lose कर दिया है वो कहती ही कि हमारे principal heart attack से stage पर मर गए थे यही एक बड़ा incident मुझे याद है यह जो meeting होती है यह successful खतम हो जाती है यह एक बड़ा contract रे को मिला होता है तो रे बहुत ही खुश होता है रे घर पर आता है लीना के साथ dinner कर रहोता है लीना से कहता है तुमारे एक friend मुझे मिली थी लीना कहती है कि मैं उससे नहीं जानती रे फिर principal का नाम लेता है वो कहता है कि क्या तुम उससे जानती थी लीना गेती है कि हाँ वो मेरी class में था यह कहता है कि उसके साथ जुआ यह बहुत ही बुरा हुआ लीना भी इसके लिए आगरी कर ती है यहां रे को पता जल जाता है कि लीना ने जो उनिवसिटी उसकी बताई थी ये गलत थी रे को अब शक होने लग जाता है तो लीना के वो पस चेक करता है इस पस में उसे होटेल की कार्ट्स मिलते है लिना जब इसे पकड़ लेती है तो रे गहता है यह पैसे लाना भूल गया था मुझे पैसे निकालने पड़ेंगे तब तक के लिए मुझे कुछ पैसे चाहिए रे फिर लिना का जो होम टाउन है यह पता कर लेता है और वहाँ पहुच जाता है लिना की फोटो सब लोगों को दिखाता है यानि कि किसी ना किसी को तो पता होगा कि लिना कौन थी यह फिर जब एक आदमी के पास आजाता है तो वो इससे जानता है यह पहले इसका बॉइफरेंड होगा करता था ये रे पर हसने लग जाता है, वो कहता है, कि लीना मुझे हमेशा बताये था, कि वो किसी रिच आदमी से शादी करना चाहती है, लीना उसके साथ कुछ भी कर सकती है, ये उसे वान करता है, रे कहता है क्या इसके मदर और फादर के बारे में तुम्हें कुछ पता है, ये कहता कि क्या अब तुम तुमारे असाइन्मेंट से रिलियर हो चुके हो रे को कुछ समझ में नहीं आता एक्चुल में लीना ने अपने फादर और मदर को बताया होता है कि रे सियाय में है इसलिए वो उनसे मिल नहीं पाती रे जब यहाँ पहुचता है तो लीना की परविर्श कितनी अच्छी हुए यह सब वो देखता है इसके मदर और फादर दोनों बहुत ही स्वीट होते है रे फिर लीना को उसके फादर और मदर को अपने घर लेकर आता है लीना जब इससे देखती है तो बहुत ही सप्राइस्ट होती है लीना की जो सब अच्छी स्टोरिस ती इसके मदर और फादर इसे कहती है जब मदर फादर चले जाते है तो फिर ये लीना को कन्फरंट करता है वो कहता है तो अन्हें मुझे क्यों नहीं बताए था तो ने मुझे जूट क्यों बोला ये तुमने क्या था तुमारी family तो बहुत ही sweet है यton कभी भी तुम्हें abuse नहीं कर सकते लीना कहिती है ये family में अलग अलग तरह के अबuse होते है इससे क्या फरक पड़ता है लीना का नाम लीना नहीं है तो CC था इसके बारे में वो उससे confront करता है लीना कहती है जिस टाउन में में रह रही थी अबर मैं वहार रही थी तो मैं वहाँ सटक हो जाती मेरे बॉइफ्रेंड से तुम मिले उसके शादी मेरी शादी हो जाती मेरे लाइफ पुरी बर्बाद हो जाती तो इसलिए मैंने इसाब decision लिए थे मैं New York चली गे अपने आपको मैंने रियमेंट किया है रेका जब गुस्ता शान्त हो जाता है तो यह दोनों intimate हो जाते है बेड पर यह इसे कहती है कि अब हमारे बीच में और भी कोई secret नहीं है इसके बाद और भी कुछ साल गोज़र जाते है और इनको और एक बच्चा हो जाता है इसके बाद इनकी life हमें दिखाए जाती है अपने friends के साथ hangout करते है जिस तरह से इनका पहले routine था यही चलता रहता है एक दिन ó रहे अपनी बच्ची को सुलाता है और hall में आता है तो लिना किसे से बात कर रही होती है प्रीज़र में जिस तरह से बात कर रही थी इसे तरह से वह बात कर रही है तो फिर से इसकी फ्रेंड ही थी यह उसे कहती है अब रहे इससे disturb होजाता है उसे confront करता है उसकी purse लेकर आता है और सब जीज़े भहाँ से निकलता है यहाँ एक hotel का सामान इसे मिलता है यह उसे कुछ भी बता नहीं रही होती है लीना फिर उट जाती है वो कहती है कि अगर तुम्हें confirm करना है तो मेरे friend से तुम बात कर सकते हो वो जबरदस्ती एक call लगा लेती है और जब यह call उठाता है तो यह voice machine पर चला जाता है रे एक दिन office आता है तो उसकी secretary ने चुटी ली होती है इसके जगा पर एक नई secretary आयो होती है यह temporary होती है जब इसे देखता है तो इसे पहचान लेता है इससे कहता है कि मेरी शादी पर तुम थी तुम लिना की friend हो ना एक्चुल में लिना ने इसे hire किया था शादी में इसकी friend कोई दिखनी चाहिए इसलिए इसने उसे hire किया था रे जब इसे इसके बारे में पुछता है तो यह हा कहती है या कहती है कि मैंने भौए सारी चीजे फेक की थी हम एक दुसरे से मिले थे, ये भी प्लान ही था मैंने तुम्हें चूज किया था, मैंने तुम्हें एक पार्टे में देखा था तुम तब married थे, तब थोड़ी दिन बाद मुझे पता चला कि तुम्हारा divorce हो चुका है तब मैंने decide किया कि मैं तुम से मीलूंगी जो सब हमारे बीच में हुआ था, ये सब मेरा ही plan था शादी में भी as a friend मैंने उसे hire किया था रेको को समझ में आता, लीना कहती है कि मुझे तुम चाहिए थे, इसलिए मैंने ये सब किया था तुम सब लोग एक दुसरे के लिए pretend ही तो करते रहते हैं हम as a actual person दुसरे को कभी मालूम नहीं होने देते तुम्हें क्या भसाने, क्या नहीं, ये सब चीजे मुझे पहले से मालूम थी तुम्हें लगता होगा कि ये गलत है, पर ये सब मैंने तुम्हारे लिए ही किया था तुम्हें कहता है कि हर बार मैं तुम पर believe करता हो और यहाँ जूटी निकलता है मेरा हार्ट, तुम्हारे लिए हमें open करता हो हमेशा तुम मुझे थोकाई देती हो लिना कहती है, कि यही तो प्यार होता है तुम किसे से प्यार करते हो और उसके बाद उनका जो सब false होता है अगर तुम disappointed भी हो गए तो इसके बाद भी तुम उससे प्यार ही करते हो अपना सब कुछ एक दूसरे को दे देना यह सही प्यार होता है इसके बाद हमें दिखता है कि रे अपने ओफिस में लिना का जो credit card बील होता है यह गल्दी से उसके ओफिस में आ चाता है उसकी secretary यह check करती है रे कहता है कि इसे तुम पेक कर दो सेक्रेटरी बोलती है कि तुम्हें इसे एक बार चेक कर लेना चाहिए रे जब देखता है तो इसमें होटेल के चेक इन चेक आउट के बहुत सारे डिटेल्स होते है यहां बहुत बार वो एक होटेल में गई हुती है रे लीना को call करने कोशिश करता है पर लग नहीं पाता ये गुष्टे में घर आ जाता है रे फिर घर में रीसिप ढूनने लग जाता है ये पूछती है कि तुम ये क्या कर रहे हो रे कहता है कि तुम हमेशा होट डेल में जाती रहती हो उसके रीसिप में ढून रहा हूँ रे कहता है कि किसके साथ तुम थी वो बहुती चिड़ गया होता है रे उसे और भी चिड़ाने के लिए क्या तुम मालूम नहीं है ये तुम्हारी जान पहचान का कोई है मेरी फ्रेंड का नाम लेकर मैं उससे बाते कर दे रहती थी रे इस आदमी को जानता है ये सुनकर ये बहुती डिस्टब हो जाता है लीना उसे चिड़ाने लग जाती है तो रे उसे स्लैप करकर वहाँ से गुस्से में बाहर चला जाता है थोड़ी देर बाद जब एक घर पहुचता है तो वहाँ सैकाट्रिस आयो होता है ये कहता है कि लीना से तुम्हें दूर रहना है ये लीना के पास जाने कोशिश करता है पर वहाँ पुलिस भी होती है रे आउट आप कंट्रोल हो जाता है तो पुलिस उसे अरेस्ट कर लेती है इसे डारेक्ली में रख देते है लीना ने प्रीटेंड किया होता है कि रे ने उसे बहुत ही मार है अपने पूरे फेस पर इसने जख़म कर दी होते है mental hospital में लिना फिर रे से मिलने के लिए आती है court में hearing होने वाले होती है इसके बारे में उसे कहती है यह बोलती है कि hearing कैसी भी जाए फिर भी तुम याद रखना कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ रे कहती है कि तुम्हें एक psychopath हो यह थी है कि psychopath भी लोगों से प्यार कर सकते है या अब जो भी होगा इसके लिए ready हो रही होती है यानि कि अगर इसके खिलाफ hearing होगे तो रे से फिर से इस शादी में हो जा सकती है जब hearing स्टार्ट होती है तो सब सबुच जज को दिखाय जाते है इसमें दिया गया होता है कि रे हमेशा से लिना को मारता था रे इस पर disturb होता है वो कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं था लिना की therapist वह होता है वो बोलता है कि हमेशा इसके body पर bruises थे जब मैं इससे पूछता था तो ये बोल दी थी इसके पती नहीं से दिये है ये कोड में ये भी बेच करते है कि इसकी जो एक्स वाइफ थी इसको भी इसने मारा था रे वाइलेंट है इसी वज़े से इसे मेंटल असायलन में ही एक दो साल रहना चाहिए ये जज़ को उता रहे होते है ज़ज फिर रे को एक चाहांस देता है उसे क्या बोलना है ये बोलने के लिए ये सब को जब बताता है तो इसका उसके पास कोई भी पूब नहीं होता होटेल्ज की जो रिसिप्त थी है ये भी चल गई थी और जो होटेल की सब लोगे यह लिना को नहीं बहचान दे लिना की जो friend ही जिससे वो phone पर बाती करते रहे थी यह भी fake उसने इस courtroom में लाई हुए होती है इससे question पूछे जाते है और लिना की story जो होती है यह पूरी तरीके से सच है इन सब को यही लगता है अब इस hearing में रे को mental asylum में भेजना है यह fix हो जाता है जब वे hospital में होता है तो इससे बहुत सारे गोलिया दे कर हमेशा sedated रखते है यहाँ उसका एक friend बन जाता है रे को फिर idea आता है उसके friend की मदद वो लेने वाला होता है जो सब इससे गोलिया दे जाती है यह अपने friend को दे देता है यह फिर एक call लगाता है इसके friend की जो wife थी इससे इसने call लगा होता है रे की भी अच्छी friend होती है जब वे इससे मिलने के लिए आती है तो वे बहार आ जाते है रे कहता है कि लिना का चक्कर मेरे friend के साथ चल रहा था यह कौन था यह मुझे पता नहीं है इसकी friend की wife उससे कहती है कि मेरा ही पती था जिसके साथ इसका affair चल रहा होगा मैंने मेरे husband के पास एक अलग property की papers देखे थे लिना और उसका husband यह तलाग हो जाने के बाद बहुत सारे पैसुने मिलने वाले होते है तो इसके बाद वो वहाँ जाकर रहने वाले होते है रे फिर अपने friend से एक मदद मांगता है वो उसे लिना को call करने के लिए कहता है वो लिना को कहती है कि plan में कुछ loop hole है ऐसा रे कह रहा था रे को लिना से मिलना है या लिना को वो call करकर बता देती है राद में रे अपने friend को कहता है मैं hundred dollars देने वाला हूँ जब मैं तुम्हें कहूँगा तुम्हें कुछ काम करना है नेक्स दिन रे लिना से मिलने के लिए आता है जो hospital का जो staff होता है या लिना को उसके पास भी जाने देता है उन्हें लगता है कि रे बहुत ही situated है या लिना को कुछ भी करने बाएगा जब दोनों भार आते हैं तो hospital का एक staff इनकी पीछे होता है इन पर नज़र रख रहा होता है रे का friend फिर उसके पीछे आता है और इसे तंग करने लग जाता है या hospital का guard इसके friend का पीछा करते है इसके पीछे भागने लग जाता है रे और लिना बहुत ही आगया जाते है रे फिर लिना से कहता है कि बहुत ही अच्छा तुमारा plan था तो तुमारे plan में एक fault है तुम यहाँ नहीं आती पर तुमने यह जो सब मेरे साथ किया है यह तुम फिर इसे वापस करना चाती हो तुमारा जो foolproof plan है इसमें loophole कैसा हो सकता है इस curiosity से तुम यहाँ आई हो रे फिर इसे पकड लेता है यह कहती है कि मैं चीला होंगे रे कहता है कि तुम नहीं चीला पाओगे रे बोलता है मुझे जो बताना है मैं तुमें बता सकता हूँ पर इससे पहले तुम यह मुझे kiss करना है यह दोनों जब kiss कर लेते हैं तो कहता है कि तुमारा plan बहुत ही सही था पर तुमने जो last charge चली है यह गलत चली थी मैं अब mental hospital में हूँ अगर मैं पागल हूँ तो मैं जो भी सब action लोंगा इसमें मैं accountant नहीं रहूँगा मैं अगर तुम्हें यहां मार देता हूँ तो legal ही मुझे पर कोई भी case नहीं होगा एक दिर साल में यहां से मैं बाहर निकल जाऊँगा रे फिर इसको पकड़ कर इसका गला तपातेता है इसके बाद time गुजर जाता है और हमें दीखता है कि रे अपने बच्चों के साथ पार्क में आया हुआ है इसके बच्चे जब उसकी मदर के बारे में उसे बुच्चते है तब यह कहता है कि तुम्हारी मदर बहुत ही अच्छी थी इनके मदर के बारे में कोई भी गलत चीज़े इन्हें उसे नहीं बतानी एक positive और अच्छी परूरिश इन्हें हो देना चाता है अगर हम रे के बारे में सोचे तो beauty को ही हमाईशा इसने preference दिया था यह कहता था कि as a person वो लीना को चाहता है पर जब लीना ने उसे सब कुछ सच बदा दिया था पर फिर भी उसने उसे chance दिया था रे लीना से बहुत ही पैर करता था इसलिए वो उसे फज़ा दि रही और यह फस्ता रहा मूवी के last में उसके चेड़न उसके साथ है तो उसकी family उसे मिल गई है लीना से बदला लेने के बाद यह hospital से भी बाहर आ चुका है उसे जो family चाहिए थी यह family भी उसे मिल चुकी है इसकी बच्चे ही अब इसकी family है इनको आप वो अच्छी एक परविरिश देना चाहता है यही है movie end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लिस इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं ऐसी बहुत सारी movies आपके लिए लेकर आते रहे तो तो इस चैनल को subscribe कर दीचे और बेंट नोट्विशन आइकोन दबाना मत भूले यानि कि आपको सब movies मिलते रहे हैं हम फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये